उनको मूग की खानी पड़ी और उसके बाद यह फिर बाजनी आए अभी तीन जो निर्दलिये जिनका इन्होंने दल बदल कराकर जिनका इस्तिफा कराकर दवारा से जो है चुनाओं में इनको खड़ा किया इन चुनाओं को भी प्रभावित करने के लिए अब जैराम जी जब वो डबल इंजिन की बात करते थे तब भी उसमें जो है बेरंग लोटते थे परन्तु अभी जो है बेरंग नहीं लोट रहे हैं सोगात लेकर नहीं आ रहे हैं जब भी दिली जाते हैं ED या CBA ही लेकर आते हैं अब आप बताएए हिमाचल परदेश के इत्यास में सबसे पहली बार ये एक हुआ कि चुनाओ को प्रभावित करने के लिए ED और CBA का रेट ठीक चुनाओ के दिनों में लगा इस किसम की वारदाद हम कहते हैं इसको वारदाद क्योंकि ये एक बहुत बड़ी सरजेंतर कहता है बड़ी बेशरमरी के साथ जो हमारे B.J.P. ने किया है उससे हिमाचल बंधराम हुआ हिमाचल में आज तक जो है इस किसम की rate जैसे election के दिनों में हुआ है आज तक कभी नहीं हुआ है और इनका मुखे ये इस कारण ये था कि इन्हों ने देख लिया कि चुनाओं में ये हार रहे हैं और चुनाओं में जीतने के लिए इनके पास कोई और जो है नुकसा नहीं था तो उन्हों ने कहा कि ये जो rate करा कर हम जो है किसी ना किसी तरके से चुनाओं को प्रवावित करेंगे अभी आपने देखा होगा कि हमीरपूर और नदोन में EDA और CBI के rate लगे और EDA और CBI वालों ने जिन लोगों को जिनको इंट्रोगेशन ये चला हुआ है उनको टॉर्चर कर रहे हैं उनको जो ह जो है उनके साफ मारपीट की जा रही है और उनको जो है जो जवरस्ती से बाद्य किया जा रहा है किसी ना किसी तरह से मानिय मुख्य मंत्री का नाम उसमें आए और ताकि चुनाओं में जो हे, उसका फैदा़ा ये उठाएं तो इस गिस्म की गृनिज काम जो है, बीजेपी ने किया हुआ है और आमने पिछले कल देखा हुआ, ठीक जो है अब जो है चुनाओं का जो एक जो करेका जो था करेकरम समाफ्त हुआ और जो बीच में एक दिन का जो silence का टाइम होता है उसमें भी जो है हमारे वहां के प्रत्याक्षी होश्यार सिंग जो है किरें गोली मार देंगे और इससे पहले भी बीजेपी के नेता गोली मारने की जो है बात वो आप लोगोंने कई बार सुना होगा तो यह बीजेपी वाले जब हताशा के स्टेज़ पर आता है तो इनके अंदर जो है एक किसम से जो असली चेरा है वह बार निकलाता है और यह जो है गोली मारने की बात करते हैं अब बताईए कि एक प्रत्याक्षी जिसके पास CRPF की पूरी जो है कंपनी साथ चल रही है एक कंपनी कंप से चल रही है जिस दिन इनोंने लोग सुवा जो राजसुवा के चुनाओं में इनोंने जो है अपना वोट बेचा उसी दिन से लेकर अब तो तीन मेने से ज़ाद से और ये लोग जो है पूरे हिमाचल प्रदेश का जो एक शांत मोहल है उसको जो है खिराब करने में तुले हुए हैं और इस किसम की जो बात कहना और इस किसम का जो है कानून को अपने हाथ में लेने की बात जो करते हैं इनके खिराब जो है सक्ती से जो है हमें पेशाना पढ़ेगा क्योंकि हिटलर भी ऐसा नहीं बोलता था कि गोली मार दूँगा अब तो यह हिटलर साही से भी ऊपर चले गए हैं और इस लोगतंतर को यह नहीं मानते यह जो आज संविधान को नहीं मानते और सबसे बड़ी बात यह है कि जब EDA और CBI में रेड पढ़ने का कार सब्सक्राइब तो आज EDA और CBI केबल मातर जो है बाजपा में जो जबरस्ती से जो स्तापित नेतरतव है उसको अपनी और आकरशित करना या उनको जो है अपने दल में शामिल करके राजनेतिक लाब लेना यही बारती जनता पार्टी का नेशनल एजंडा बना हुआ है औ और इस नेशनल एजंडे को हर स्टेट में जो है भखूवी के साथ बड़ी बेशन में के साथ और स्नवधान को धर किनारे रखकर नेतिक्ता को धर पारे रखकर सारे नियमों को ताक्ट पे रखकर इस किसम का ग्रिजित कारे कर रहे हैं और हिमाचल परदेश में जो यह सिलसला इनों ने शुरू किया है यह हिमाचल के लिए अच्छा नहीं है और हम इसको इसकी बहुत जो है कड़ी निंदा करते हैं हम जो है कॉंग्रेस पा यह कहां पर सरकारी मिशनिरी का दूर्पयोग हुआ है खाली एक स्वीपिंग स्टेटमेंट लगाने से सरकारी मिशनिरी का दूर्पयोग नहीं होता है सरकारी मिशनिरी का दूर्पयोग तो जैराम जी करते रहे जब जब यह सता में थे उस समय जो है यह जो है सारे अधिक लगती थी कि चुनाओ सवा में जो है ये एक एक जो है वर्कर और बेनिफिश्रिस को ये जो अधिकारी में जिनका करमचारियों का नाम गिरा है इनकी डूटियां लगती थी आपने देखा हुआ कि अठारा क्रोड का जो है एचार टी सी का जो अभी तक का जो उन्होंने जो ह है सरकारी मशिनिरी का दूरपयों को रहा है ये चुनाओं में अपनी हार को निश्चित मानकर इस किसिम के हत्कंडे यह बना रहे हैं जो लोकतन की हमाचल परदेश में पिछले कुछ महिनों से बारतिय जनता पार्टी वह उनके नेता गंद विशिषकर नेता पूर मुक्य मंत्री जहराम ठाकुर हमाचल को बदनाम करने में और हमाचल को बरबात करने में कोई कसर नहीं चोड़ी हुई है उन्होंने पहला कोशिश किया कि एक लोगतांतरिक तरीके से बावमत की सरकार को जो है गिराने का एक नाकाम कोशिश उन्होंने किया जुसमें जो है धन्बल का खुलकर बड़ी बेशर्मिक के साथ प्रियोग भी किया गया और साथ में आपने उसमें देखा हुगा किस किसम का नंगा नाच इनोंने किया सरकार गिराने के लिए और जो चुनेवे विदायक थे उन से उनका मत राज्य सवा में किस तरह से उन्होंने खृदा और आपने उसमें देखा हुगा उसमें कि जैराम ठाकुर उसमें जो वहाँ पर बिवार किया मद्दान के अंदर के अंदर आकर जस तरह से उसमें उन्होंने वहाँ पर जो है एक सिमसे वहाँ पर मद्दान के अंदर के अंदर जाकर किस तरह से जो हमारे वहाँ पर उसमें जो प्रत्याक्षी थे कॉंग्रेस के उनके जो एजिन्ट थे उनके साथ भी बड़ी बत्तमी जी की उनको ड्राना दमकाने की कोशिश की और वो भी जो है किसी इसे चुपी नहीं है तो इस बातों से साब जाहिर होता है कि भी जेपी को वा उनके नेताओं को लोगतंत्रिक जो हमारे नियम है हमारे संविदान है उनसे कोई लेना देना नहीं है उनको केबल जो है सत्ता में बना रहना है वही जो है सबसे बड़ी इनकी आज के तारीख में जो है एक लक्षा है उनको हिमाचल बदनाम हो रहा है ह हमाचल जो है यहाँ पर हर तरह से विखास में पिषड रहा है उससे उन्हें कोई ले ना देना नहीं है अभी जो लोगसुबा के साथ दिल्ली गए कुछ दिन पहले वापीस ही में कहले कहले है हमाचल के लिए कोई सोगा थोड़ी लाए एडी और सीवियाई वाले इसके पशुफ भक्स कह रहे हैं कि जासूसी उनके कैनिडीग की की जहामें केनिडीड याथ पीछे से सिविल में वो जासूसी जासूसी जो होता है गुप-चुप से होता है जिसता से इन्होंने पेगास सज़स्दिक का बूलाया था टेक्नोलोजी जो हमारे फोन के अंदर गुश गया हमारे कमरों में गुश गया अर्बों रुपे जो है इन्होंने खर्च किया उसको लाने के लिए इसराहिल से वो थी जासू सी अब अगर कोई गारी में बैठकर अगर किसी के पीछे जा रहा है और वो पता लग जाए तो वो कोई जासूस थोड़ी हुआ वो तो निकमा जासूस है ठीके धन्यवाद किसी भी पार्टी से जुड़े हो सकते हैं कोई वीविशारदारा के हो सकते हैं बात वो नहीं है रेड जो है अगर करना था तो चुनाओ से पहले भी कर सकते थे क्या जल्दी लगी है इनको चुनाओ के दो दिन बाद भी कर सकते थे चुनाओ के वोटिंगे बाद भी कर सकते थे हमारा कोई उससे वो नहीं है कि रेड क्यों हो रहे हैं पर रेड करने का जो टाइम इन्हों ने रखा है वो चुनाओ को प्रभावित करने के लक्षे से रखा गया है। जो है वी साल देड़ साल से अंदर है उनका जो है जमानत नहीं होता है। बाकियों के सब के जमानत हो गए। तो यह जो है यह CBI और EDI केवल जो है बीजेपी के कटपुतली बने हुए हैं और लोगतंतर को कमजोर करने का और बीजेपी को सत्ता में लाने का माध्यम बना तो उनको तो यह जो कहते हैं मुझे लगता है वो जो भी कह रहे होंगे अपनी तार की बात भी करें। यहां भी मतलब गोली माने जैसी बाते करके यहां के मौल को खराब किया जा रहा है।